पुलिस ने बड़ी ही लूट की वारदात का खुलासा किया है हम आपको बता दें कि सहर की घनी आबादी नहरू नगर में दिन्दहारे महिला से लूट की वारदात को अंजाम देने वाला कोई और नहीं बलकि पुलिस कर्मी का पुत्र निकला है पुलिस ने पुलिस कर्मी के पुत्र की निशान देही पर लूट की वारदात को अंजाम देने वाली पुरी टोली को इधर्दब होचा है वारदात का खुलासा करते हुए CSP सिवेंद्स थी ने बताया कि नहरू नगर निवासी कभिताफ पटेल 16 जून की दोपार तक दिवन 12 बजे चिरहुला मंदिर से दर्शन कर वापस अपने घर जा रही थी तभी नहरू नगर के समीब बाइक सियाय सीना ज्यात बदमासों ने महिला के गले से सोने से बने दस लाकेट वाला मंगल सूस लूट कर फराव हो गए थे वारदात का खुलासा करने में लगी समान थाना प्रभारी सशी दूर्वे ने बजरंग नगर गेट के पास से ब्लैक कलर की एफजेट बाइक में सवार तीन यूबकों को संदेख की आधार पर पकड़ा था पुस्ताश के दौरान यूबकों ने अपना नाम अब्दुलफरीद उर्फ बवलू खान निवासी बोदावाग इर्फान उर्फ बवरा निवासी खुटेही दुरूब उर्फ सन्नू सिंग निवासी निराला नगर बताया है वहीं यूबकों ने महिला से लूट की वारदात को नजान देना भी कबूल कर लिया है पुलिस ने आरोपियों से लूट का मंगल सूत्र चार नग मोबाइल और धारदार चाकु सहित वारदात में प्रियुक्त बाइक भी जब्त कर ली है बताया जा रहा है कि गिरों का मास्टर मांट जिले के एक चौकीवे पदस्त पुलिस कर्मी का पुत्र ध्रोग और पसन्नू सिंग है जैसे ये नेहरुन नगर में आत्वादार चाहिए जैसे ये नेहरुन नगर में आत्वादार चाहिए स्कूल के पास पहुंची तो तीन लोग पीछे से मोटर साइकिल में आए उपने से एक आनी उत्रा और ये अपने गले में कुछ तोने का जेवरादमन चली बोलते है उसको पहने हो जिए इसको खीच के बगा जाके मोटर साइकिल में बैठ गया ते हम लोग बाग गया ते ह इसे कारोपी एरफान खान है ये पुटभी का निवासी है और एक नगाला नजर का संग्लों पुटरू सिंग है तीनों बोलते हैं तीनों पकड़े गया है तीनों से जो नोंने लूट में पोटर साइकिल इस्तेमाल की तो पकड़ी गया है लूट के समझे पास एक चापू विचापू ये परामात किया गया है और तोने के मन चली उनोंने लूटी थे परामात कर ली देए